नमस्का दोस्तों मैं हूँ योगिता स्वागत करती हूँ आपका हमारे चैनल बोल्ट स्काई में हम सभी लौकी की सबजी के फायदे पढ़ते रहते हैं वैसे लौकी का हलवा खाने में मिल जाए तो हर खाने का स्वाद दो गुना हो जाता है लौकी की सबजी के फायदे के साथ साथ हम लौकी का जूस भी पीते हैं लेकिन आज हम आपको बताने वाले हैं कि डाइबर्टीज के मरीजों के लिए लौकी की सबजी खाने के फायदे के बारे में diabetes रोगी को लौकी की सबजी के फायदे इसलिए भी मिलते हैं क्योंकि इसमें पाण में प्रतिशाद पानी की मात्रा होती है लौकी में fiber की मात्रा भी होती है जो भूख को control करने का काम करती है ब्लड शुगर कंट्रोल में लॉकी इसलिए भी फायदे मंद होती है क्योंकि इसमें ग्लूकोस की मात्रा ना के बराबर होती है लॉकी में पाई जाने वाले एंजाइम और प्रोटिन शरीर में टाइरोसिन फॉसफेट बीटा वान को कम करने में मददगार होते हैं लॉकी के सेवन से शरीर में प्रतिरोधी इंसुलन का उत्पादन संभव हो सकता है शरीर को लॉकी के खाने से कहीं तरह के फायदे होती हैं लॉकी एक आयूरुवेदिक डिटॉक्स फूड है शरीश विशाक्त प्रधार्तों को निकालने में लौकी का जूस फायदेमन होता है एक्सपर्ट फिर मानते हैं कि लौकी को पका कर खाने की जगाए जूस की तरह उपयोग करना जादा फायदेमन होता है डाइबर्टीज रोग्यों को किसी भी डाइट को लेने से पहले उसे खाने या पीने का समय ज़रूर जान लेना चाहिए लौकी का जूस कब पीना चाहिए करती हूँ आपको हमारी ये वीडियो पसंद जरूर आई होगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें